जय माता दी दोस्तों। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि नवरात्रि की चौकी के विसर्जन के बारे में हम जानेंगे। तो चौकी का विसर्जन कब करना है, कैसे करना है, कलश के ऊपर जो रखा हुआ नारियल है उसका हमें क्या करना है, कलश के अंदर जो हमने सिक्का रख डाला हुआ है, सुपारी डाली हुई है, उसका हमें क्या करना चाहिए, अखंड ज्योति कब तक जलनी चाहिए, अगर आप अखंड ज्योति जलाए हुए हैं तो वो उसका हमें क्या करना चाहिए, चढ़ी हुई जो सामग्री है, श्रृंगार का सामान है, उसको हमें क्या करना चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में प्राप्त करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो बहुत लोगों के यहाँ अष्टमी के यहाँ पूजा होती है, किसी के यहाँ नवमी के दिन पूजा होती है, पर किसी भी दिन हो आपको विसर्जन चौकी का दसवीं के दिन ही करना है। तो सबसे पहले तो जैसे नित्य आप पूजा करते हैं उसी प्रकार आप सुबह पूजन अर्चन करेंगे, फूल अगरबत्ती जैसे आप जलाते हैं उसी तरीके से आप करेंगे सुबह दसवीं के दिन। आरती करने कर लेंगे, कुमकुम हल्दी अगर फूल हो तो फूल चढ़ाने के बाद जैसे नित्य सुबह की पूजा होती है वो उसी तरीके से आपको कर लेना है। उसके बाद हाथ में अक्षत, थोड़ा सा फूल, एक सिक्का रख के आपको चौकी पे छोड़ देना है माँ से प्रार्थना करके। उसके बाद ये जो हवन है फ्रेंड्स, हवन को आप चाहें तो मिट्टी में गाड़ सकते हैं, चाहें तो गमले में डाल सकते हैं, या तो फिर आप इसका विसर्जन भी कर सकते हैं। सारी चीज़ें जैसे फूल है, डेली का जो फूल है, ये सारी चीज़ें आप इकट्ठा पन्नी में करके रखिए। लास्ट में इसका विसर्जन कर दीजिए, या तो मिट्टी के अंदर रख दीजिए, गमले वमले में भी अच्छा होता है। और ये जो श्रृंगार की सामग्री है इसको हमें थोड़ा थोड़ा लेके रख लेना चाहिए और उसके बाद हमें पंडित को मंदिर में जाके दे देना चाहिए पंडितानी जी के लिए। और ये जो कलश है, कलश को हम थोड़ा सा इस तरीके से हिला देंगे, मूर्ति को हिला देंगे। अगर आप वैष्णो की पिंडी रखे हैं तो उनको भी हिला दीजिए। और ये जो अखंड ज्योति है ये ज्योति भी करेगी। जो इसमें तेल है वो पूरा तेल रहेगा जब तक जलेगी तब तक। ये नारियल को आप चाहें तो मंदिर में रख सकते हैं इस तरीके से चुनरी में उड़ा के बांध के लाल कपड़े में। चाहें तो इसका प्रसाद भी आप वितरण कर सकते हैं। कोई कोई तो देखिए इसका विसर्जन करते हैं, पर विसर्जन नहीं करना चाहिए। अगर सारे लोग ही विसर्जन करने लगेंगे तो नदी तालाब में बहुत ही ज़्यादा गंदगी हो जाएगी। और वैसे भी श्रीफल देवी माँ ने हमें फल के रूप में दिया है, तो हमको हमेशा इसको या तो काट के खा लेना चाहिए तोड़ के, या तो फिर इसको तिजोरी में या मंदिर के मंदिर में रख लेना चाहिए। यही मैं ज़्यादातर करती हूँ, फेंकती नहीं हूँ मैं। और ये जो आम का पत्ता है इसको इन सबको पन्नी में रख लेंगे। और उसके बाद ये जो जल है, जल को हम किसी नीम के पेड़ के नीचे और अपने घर में ज़रूर आप पूरे घर के कोने-कोने में ज़रूर छिड़किएगा। इसके अंदर का जो ला सिक्का है, सिक्का का मैं आपको उपाय बता देती हूँ। सिक्का को हमेशा लाल कपड़े में करके तिजोरी में रखेंगे तो बहुत ही अच्छा होता है। बहुत लोग बोलते हैं फिर से इसको यूज कर सकते हो, पर मैं कभी यूज नहीं करती हूँ और यूज नहीं करना चाहिए। इसको हमें तिजोरी में लाल कपड़े में बांध के एक तरफ रख देना चाहिए, उससे धन की कमी नहीं होती है। और जो गणेश जी हैं वो गणेश जी को हमें रख लीजिएगा सुपारी, और जो पान का पत्ता है उसको आप विसर्जन कर लीजिएगा। ये जो ज्वार है ये थोड़ा सा तोड़ के आप मैया जी को चढ़ाइएगा, थोड़ा सा तोड़ के अपने मंदिर में रखिएगा, थोड़ा सा तोड़ के अपने तिजोरी में रखिएगा, थोड़ा सा अपने घर के जो बड़े हों उनके सर पे रख रखते हैं, अच्छा होता है, शुभ होता है, हरा भरा। माता रानी ने हमें नौ दिन का आशीर्वाद दिया है, पूजा का फल है। तो इसको आप थोड़ा थोड़ा अपने घर में रखिएगा, उसके बाद आप विसर्जन कर दीजिएगा। किसी गमले में डालना हो तो आप गमले में भी डाल सकते हैं, अगर बड़ा कोई गमला है, नहीं तो आप पानी में विसर्जन कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें गल जाएंगी, ऑर्गेनिक चीज़ें हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो आप इसको विसर्जन भी कर सकते हैं। ये माँ की जो चुनरी है इसको हमें रख लेना चाहिए, चाहे तो दोबारा भी यूज करें, लेकिन इसको अगर रख लीजिए आप संभाल के तो बहुत अच्छा होता है। ये सारी चीज़ें हम जो चावल हैं ये सारी चीज़ें हम इकट्ठा कर देंगे एक पॉलीथीन में रख के, और उसके बाद हम चाहें तो आप चिड़ियों को दे चिड़ियों को चुनने के लिए भी रख सकते हैं किसी पेड़ के नीचे, वो भी अच्छा होगा, चिड़िया लोगों को मिल जाएगा खाने के लिए। और या तो आप चाहें तो विसर्जन कर दीजिए, जैसी आपकी मर्जी है, दोनों तरीके सही हैं, दोनों चीज़ें आप कर सकते हैं। और उसके बाद ये जो अखंड ज्योति, फ्रेंड्स अखंड ज्योति को कभी हमें नहीं बुझानी चाहिए अपने से, वो जब तक जले, जितना घी है वो जलने के बाद अपने आप वो बुझ जाती है। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा, किसी मंदिर के पास आप जाके अपने घर के मंदिर के पास रख दीजिए, या फिर उसी स्थान पर उसको जलने के लिए छोड़ दीजिए, जब तक घी रहेगा जलेगा, उसके बाद अपने आप बुझ जाएगी। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और यूजफुल लगा होगा। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। Bye bye.